Hello guys, welcome back to the channel General Analysis. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Indian currency में संभावित चेंजेज के बारे में। और यदि आप इन न्यूज़पेपर की कटिंग को देखो तो इस बात का काफ़ी संभावना है कि अब Indian currency में महात्मा गांधी के साथ साथ rabindra nath tagore और अब्दुल कलाम जी जैसे हस्तियों का भी इमेज होगा। और यदि आप अभी देखो तो rbi और एसपीएमसीआई ने इस बात पे चर्चाएं शुरू भी कर दी है। वैसे यदि देखा जाए तो अभी गवर्नमेंट के तरफ से इसके बारे में कोई बयान नहीं आया है, लेकिन यदि rbi यदि ऐसे कदम उठा रही है तो उसे गवर्नमेंट का परमिशन जरूरी होगा। लेकिन यदि हम लोग थोड़ा पीछे जाएं और यूपीए वन के टर्म काल में अरुण जेटली जी वित्त मंत्री थे, उस समय भी इस बात का चर्चा थोड़ा बढ़ गया था कि क्या Indian currency पे गांधी जी के जगह पे किन्हीं और चर्चित हस्तियों का इमेज लगाया जा सकता है क्या, तो उन्होंने इस बारे में साफ मना कर दिया था। वैसे यदि देखें तो इससे पहले भी गवर्नमेंट ने कुछ चर्चित हस्तियों का इमेज जो है वो सिक्कों के पीछे उपयोग में लाया है। जैसे कि आप देखो तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी पे 2015 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक सौ पच्चीस रुपये का सिक्का जारी किया था और उसके पीछे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का इमेज था, लेकिन वो बस शो ऑफ के लिए था, हम लोग उस सिक्के का उपयोग में नहीं ला सकते थे। लेकिन इसके साथ ही उनके इमेज का उपयोग कुछ आर एस दस के सिक्कों के पीछे भी किया गया था, जिसका उपयोग हम लोग आज भी करते हैं। अब हम लोग उन चर्चित हस्तियों के बारे में थोड़ा जान लेते हैं जिनके बारे में अभी चर्चा हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पहले स्थान पे हमारे father of nation Mahatma Gandhi ji हैं, जिन्होंने सत्य और अहिंसा के पाथ पे चलते हुए हमें आज़ादी दिलाया। और वहीं दूसरे स्थान पे डॉक्टर apj abdul kalam जी हैं, जो हमारे देश के एक ग्रेट साइंटिस्ट थे और इसके साथ ही वो हमारे देश के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। और यदि आप देखो तो ये डीआरडीओ के अध्यक्ष भी थे और इन्हीं के टाइम में इंडिया ने बहुत सारे ऐसे मिसाइल का डेवलप किया जो आज भी हम लोग के लिए प्राउड की बात है। और इन्हीं कारणों से हम इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। वहीं यदि तीसरी इमेज को देखा जाए तो ये rabindra nath tagore जी हैं, जो कि पोएट और लिटरेचर से संबंध रखते थे। और मैं आपको बता दूं कि 1913 में इनके साहित्य गीतांजलि के लिए इन्हें साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। और इसके साथ ही इन्होंने ही हमारा राष्ट्रीय गान जन गण मन दिया। और यदि हम लोग चर्चा करें कि क्या भारत ही एकमात्र ऐसा देश होने वाला है जहां की currency पे एक से ज़्यादा लोगों के चित्रों का उपयोग किया जाएगा, तो मैं आपको बता दूं कि यूएसए ऑलरेडी अपने currency पे एक से ज़्यादा लोगों के इमेज का उपयोग करता है। तो हम लोग उन लोगों के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं जिन लोगों का उपयोग यूएसए अपने currency पे करता है, ताकि हम लोगों को थोड़ा आइडिया लग जाए कि वहाँ पे किन लोगों को इतना इज्जत प्राप्त है। तो यहाँ पे पहले इमेज में आप देखो तो ये अब्राहम लिंकन है, जो कि अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि इन्होंने ही डेमोक्रेसी का वो फेमस स्लोगन दिया था, of the people, by the people, for the people. वहीं दूसरे स्थान पे यूएसए के एक ग्रेट साइंटिस्ट बेंजामिन फ्रैंकलिन का इमेज है और हम लोग इन्हें इलेक्ट्रिसिटी की खोज करने के कारण जानते हैं। और वहीं तीसरे स्थान पे जॉर्ज वाशिंगटन है, जो कि अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं और इन्हीं के नाम पे अमेरिका के कैपिटल वाशिंगटन का नाम रखा गया है। अब हम लोग थोड़ा Indian currency के हिस्ट्री के बारे में देख लेते हैं। तो यदि आप देखो तो जब हमारा देश आज़ाद हुआ था 1947 में उस समय के currency का एक इमेज है। यहाँ पे देख सकते हो कि Indian currency पे यहाँ हमारे नेशनल एम्बलम का इमेज यूज किया जाता था। और यदि हम लोग देखें कि आखिर पहली बार गांधी जी के इमेज का उपयोग हम लोग currency में कब किए, तो 1969 में जब गांधी जी का हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया जा रहा था, तो उस समय के पीएम इंदिरा गांधी ने यह डिसाइड किया कि कुछ currency में गांधी जी के इमेज का उपयोग किया जाए। और जब 1996 का वक्त आया तो rbi ने currency के डिजाइन को चेंज किया और उसमें लगभग currency पे गांधी जी के इमेज को स्थान दे दिया गया। और हम लोग थोड़ा बात कर लेते हैं कि आखिर इंडिया में प्रिंटिंग प्रेस कहाँ कहाँ पे है। तो इंडिया में गवर्नमेंट ओन्ड दो प्रिंटिंग प्रेस है, इसमें से एक नासिक में है जो कि महाराष्ट्र में है और वहीं दूसरा देवास मध्य प्रदेश में है जो कि सेंट्रल इंडिया में पड़ता है। और ये दोनों गवर्नमेंट के अंडर आता है। और वहीं जो दो और दूसरे हैं जो कि एक मैसूर में है और एक सालबोनी पश्चिम बंगाल में है, ये दोनों rbi के अंडर आता है। और इसके साथ ही हमारे देश में चार ऐसे स्थान है जहां पे कॉइन बनता है और ये चार स्थान है मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा जो कि दिल्ली के बगल में है और उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं, Indian currency में लगभग currency पे गवर्नर का साइन होता है, वहीं एक रुपये के currency पे फाइनेंस सेक्रेटरी का साइन होता है। और वहीं यदि इसके बारे में Analysis किया जाए तो Indian currency में महात्मा गांधी के अलावा दूसरे व्यक्तियों को जगह देना तो अच्छी बात है, लेकिन इससे कुछ प्रॉब्लम भी हो सकता है। जैसे कि आगे आने वाले वक्त में और भी कुछ चर्चित हस्तियां हैं जिनके इमेज का उपयोग Indian currency में करने के लिए मांग उठ सकता है। लेकिन अभी हम लोगों को फिलहाल पॉजिटिव एस्पेक्ट के बारे में ही सोचना है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और यदि आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा अंत तक देख ही लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा।